नमस्कार दोस्तों, मैं डी के, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने मोबाइल से UP Scholarship का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर कोई भी ब्राउज़र को ओपन करके टाइप कर लेना है, सर्च कर लेना है सरकारी जॉब। यहाँ पर इस तरह से आप टाइप कर लेंगे सरकारी job dot F I N D, आप यहाँ पर टाइप कर लेंगे। यहाँ से आपको सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करेंगे आपकी साइट ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो फर्स्ट नंबर पे है सरकारी जॉब फाइंड, आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर नीचे लिखा है UP Scholarship status 2020-21। तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको नीचे जाना है। नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर नीचे तो आपको नीचे आना है। नीचे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, यहाँ पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डाल के आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पर प्री मैट्रिक वाला मिल जाएगा, इंटरमीडिएट का मिल जाएगा, यहाँ पर पोस्ट मैट्रिक का मिल जाएगा, यहाँ पर पोस्ट मैट्रिक अदर का मिल जाएगा। मतलब आप जिस पर जो आपको सिलेक्ट करना है, आपको फ्रेश वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। तो न्यूज़ जो आ रही है, मैं आपको न्यूज़ भी दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, छात्र छात्राओं के लिए राहत की बात, दो किस्तों में मिलेगी छात्रवृत्ति। तो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देख पा देख पा रहे होंगे जो उत्तर प्रदेश से न्यूज़ आ रही है। यहाँ पर उत्तर प्रदेश में कक्षा 10 से ऊपर की कक्षा और अन्य व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में पढ़ने वाले अनुसूचित जाति के छात्र छात्राओं को अब छात्रवृत्ति और फीस भरपाई की राशि दो किस्तों में मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह नई व्यवस्था अनुसूचित जाति छात्राओं के छात्रवृत्ति और फीस भरपाई वितरण पर आने वाले व्यय भार का केंद्र और राज्य सरकार के बीच 40 से 60 प्रतिशत के अनुपात में हुए बंटवारे की वजह से लागू किया जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं, इस छात्रवृत्ति योजना पर आने वाले कुल व्यवहार का 40% राज्यवान प्रदेश सरकार देगी और 60% केंद्रांश केंद्र सरकार। समाज कल्याण विभाग के सहायक निर्देशक सिद्धांत मिश्र ने यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि अनुसूचित जाति के कक्षा 10 से ऊपर की कक्षाओं और MBA, engineering, nursing, medical आदि व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में पढ़ रहे ऐसे गरीब व जरूरतमंद छात्र छात्राएं जिन्होंने छात्रवृत्ति और फीस भरपाई के लिए आवेदन किया हुआ है, जिला स्तरीय कमेटी से उनके आवेदन की सभी ब्यौरे का सत्यापन के बाद प्रत्येक छात्र छात्राओं की छात्रवृत्ति और फीस भरपाई की जो कुल राशि होगी उसका 40% हिस्सा प्रदेश के समाज कल्याण विभाग की ओर से उनके बैंक खातों में भेज दिया जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों, आप अपना UP Scholarship का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। ये जो न्यूज़ आ रही है यहाँ पर आप भी देख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।